फिल्म इंडास्ट्री में सिर्फ फिल्में ही नहीं बल्कि जोडियां भी बनती बिगरती हैं एक दूसरे के साथ कई महीनों तक शूटिंग करते करते कलाकार करीब आने लगते हैं बात बढ़ती है और फिर रिश्टा मुकमल होने लगता है कुछ ऐसी ही जोड़ी अक्षे कुमार और प्रियांका चोपरा की थी मीज़ा रिपोर्ट्स के मताबिक 2003 से लेकर 2005 तक अंदाज मुझसे शारी करूगी अतराज और वक्त रेस अगेंस टाइन जैसी फिल्मों में एक साथ काम करते करते दोनों काफी नजदीक आ गए थे हालकि दोनों मेंसे किसी ने भी अपने अफैर के बारे में खुल कर बात नहीं की लेकिन कहा जाता है कि जब अक्षे की पतनी ट्विंकल को इस बात की जानकारी मिली थी तो उन्हें अक्षे को प्रियांका के साथ काम करने से रोग दिया था बी टाउन के कलियारों में ये बात तो बीते कई सालों से कही जारी है लेकिन इस बात का सच आज सामने आया है फिल्मेकर सुनील दर्शन ने मीडिया से बाचीत के दोरान इस बात का दावा किया है कि अक्षे कुमार ने अपनी पतनी ट्विंकल खन्ना की वज़ा सही 2005 के बाद प्रियंका चोपरा के साथ काम करना बंद कर दिया था सुनील दर्शन ने दोरों के रिष्टों पर बात करते वे इस बात का खुलासा किया कि मेरी फिल्म बरसाथ के लिए मैंने अक्षे और प्रियंका को साइन किया था लेकिन ट्विंकल खन्ना बिल्कुल नहीं चाहती थी कि अक्षे और प्रियंका साथ काम करे इसलिए अक्षण इस प्रोजेक्ट को करने से इंकार कर दिया और हमें बॉबी दिल को साइन करना पड़ा सुनील दर्शन बताते हैं मुझे लगता है ट्विंकल को किसी ने गलत जानकारी दी थी अक्षण प्रियंका के बीच फिल्माए के गाने में कुछ अश्रील नहीं था अक्षण प्रियंका के बीच गजब की केमेस्ट्री थी दोनों की जोड़ी काफी अच्छी थी दोनों में कई समान ताएं बे थी मुझे तो लगा गजब का गाना बन गया है लेकिन फिर प्रियंका वर्ल्ड टूर पर चली गई और जब वापस आई मुझे नहीं पता कि उन दोनों के बीच क्या हुआ सुनील दर्शन ने अपनी बात को जारी रखते वे कहा एक दिन अक्षण ने मुझे फोन किया और कहा मिलना है तब तक मुझे पता चल चुका था कि ट्विंकल खना को अक्षण कुमार और प्रियंका चोपरा के एक साथ काम करने पर अबजेक्शन था मुझे बताया गया कि ट्विंकल को प्रियंका चोपरा से काफी दिक्कते थी इस प्रोफेशन में कभी कभी लाइफ स्टाइल की वज़े से दिक्कते होने लगती है और मीडियन बातों को उरा देती है इस घटना के बार सुनील दर्शन ने प्रियंका चोपरा के साथ कभी कोई फिल्म में काम नहीं किया हाला कि अक्षे कुमार के साथ वो फिल्म दोस्ती में काम कर चुके थे लेकिन ये अक्षे और सुनील की साथ में आखरी फिल्म थी सुनील अजय देवगन शारुख खान और आमर खान के साथ भी कई फिल्मों में काम कर चुकी है फिल्हाल उस वीडियो में इतना ही आप देख तरे मियो वॉल्फ को जाद जादे हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दे साथ ही हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर दे वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया